गुड मॉर्निंग बेटा, वेलकम बैक। हम लोग Electromagnetic Induction पढ़ रहे थे, काफ़ी दो लेक्चर हम लोगों ने पढ़ लिए थे। आज उसी सीरीज़ में आगे बढ़ रहे हैं। हमने अब तक ये सीखा था कि जब फ्लक्स चेंज होता है किसी लूप से, जब फ्लक्स चेंज होता है तो एक ईएमएफ इंड्यूस होता है, ये हमने सीखा था। कितना इंड्यूस होता है वो हमें पता चला था फैराडे की लॉ से, induced EMF is equals to minus का d phi over d t, ये भी पता चल चुका था हमें, है ना। अब हम आगे बढ़ते हैं, ये सब और लेंज लॉ भी सीख चुके थे, अब थोड़ा आगे बढ़ रहे हैं। एक और लॉ पर, एक और ईएमएफ का टाइप है कि अगर, या ऐसा बोल सकते हैं, क्या किसी कंडक्टर के मोशन होने से, जब किसी फील्ड में कोई कंडक्टर मोशन करता है तो भी एक ईएमएफ इंड्यूस होता है। उस इंड्यूस होने वाले ईएमएफ को हम motional emf कहते हैं। वो ईएमएफ जो मोशन की वजह से इंड्यूस हो, जो क्रिएट होता है किसकी वजह से, मोशन ऑफ द कंडक्टर की वजह से, उसको कहते हैं motional emf. इमोशनल नहीं, motional emf. एक लाइन में समझ के पहले तो पहले बात सुनना। The EMF induced due to the motion of a conductor in a field, कौन सा फील्ड? मैग्नेटिक फील्ड। लिखनी है ये बात, is called motional EMF. Repeat करूंगा, the EMF induced in a conductor due to its motion in magnetic field is called motional EMF. Done है, सिंपल सी बात है, डन है। अब हम इसको एक बार डेरिवेशन की फॉर्म में करके देखते हैं कितना होता है motional emf या कितना ईएमएफ इंड्यूस होता है इन ए कंडक्टर। पहली बात सुनना, जो मर्जी हो जाए, इस motional emf का एक क्वेश्चन पेपर में आ रहा है इस बार, इस motional emf का एक क्वेश्चन पेपर में आ रहा है। देखिएगा, मैंने बोला कि एक यूनिफॉर्म फील्ड है बी, कितना है बी, और जैसे ही क्रॉस लग गया आप समझ गए किस तरफ है, इनवर्ड डायरेक्शन में है। मेरे साथ साथ चलना, अब कंटिन्यूटी में वीडियो आएंगे तो साथ साथ चलना वरना पिछड़ जाएंगे आप। एक फील्ड है बी जो इनवर्ड डायरेक्शन में है, एक कंडक्टर है, ये आप थोड़ी फीलिंग को समझना, ये कोई प्लेट नहीं है, ये एक रॉड है। मैंने थोड़ा सा थिक दिखा दी क्योंकि इसमें मुझे बहुत सारी कारस्तानी करनी है, इसलिए। बेसिकली ये क्या है, एक रॉड है। रॉड यानी कि थिन रॉड है, जिसकी लेंथ फिलहाल के लिए कितनी है, एल मान ली है मैंने।
ये रॉड v velocity से इस फील्ड में आगे की तरफ बढ़ रही है। एक एक बात इस डेरिवेशन की बहुत इंपॉर्टेंट है। फिफ्थ चैप्टर यानी कि अर्थ मैग्नेटिक फील्ड वाले क्वेश्चन भी यहां पर इन्वॉल्व करूंगा मैं, इस टॉपिक से इन्वॉल्व होंगे, वो अटैच हो जाएंगे जब अर्थ के कंपोनेंट्स वगैरह की बात आएगी, वो इसके साथ जुड़ेंगे। तो बहुत केयरफुली एक एक लाइन समझनी है आपको। ये एक रॉड रखी है फील्ड इनवर्ड डायरेक्शन में और ये इसकी वेलोसिटी है, ऐसे करके रॉड मूव कर रही है। बताना है कि क्या इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो पहले मेरी बात को गौर से सुनना। ये अगर कंडक्टिंग रॉड है, क्या है ये? कंडक्टिंग रॉड। कंडक्टिंग यानी मेटल की, इसमें बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स भर भर के पड़े हुए हैं। अब इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स पड़े हुए हैं, मैंने बोला कि अगर ये रॉड v speed से या v velocity से आगे की तरफ चल रही है तो इस रॉड में जितने भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स, जैसे कि ये एक फ्री इलेक्ट्रॉन है, ये एक फ्री इलेक्ट्रॉन है, ये सारे फ्री इलेक्ट्रॉन भी तो इस v velocity से मूव कर रहे होंगे अपनी थर्मल वेलोसिटी को छोड़कर। थर्मल वेलोसिटी तो इनकी रैंडम वाली वेलोसिटी है ही इनके पास, वो तो रैंडम इधर उधर भाग रहे हैं। उसके बाद देखें, अगर कोई दूर से खड़ा देख रहा है, कोई बाहर से खड़ा होकर, जैसे मेरी तरह बाहर से खड़े होकर देख रहा है, तो अगर ये रॉड we speed से आगे जा रही है तो इसके अंदर जितनी भी चीजें हैं, जो भी इसके अंदर है, वो भी तो we speed से जा रहा है। तो वैसे ही मैंने बोला कि ये इलेक्ट्रॉन भी किस स्पीड से जा रहे हैं आगे, वी स्पीड से। डन, इतनी बात। हमने फोर्थ चैप्टर में सीखा था कि अगर कोई चार्ज मोशन करता है इन ए यूनिफॉर्म फील्ड, अगर कोई चार्ज मोशन करता है इन ए यूनिफॉर्म फील्ड तो उस पर एक मैग्नेटिक फोर्स लगता है। कितना? क्यू वी क्रॉस बी। कितना लगता है? Q V cross B. इन इलेक्ट्रॉन्स पे भी लग रहा होगा, इन इलेक्ट्रॉन्स पे भी लग रहा होगा। देखिए अब बात को सुनते जाना गौर से, थोड़ा बहुत डिस्टर्ब मत होना दिमाग से। मैंने बस साइड में फॉर्मूला लिख दिया हूं, कितना फोर्स लग रहा होगा, क्यू वी क्रॉस बी। अब आपको अगला काम मैं बता रहा हूं कि ये फोर्स लग किधर रहा होगा, किन पर, इन इलेक्ट्रॉन्स पे। बात को मैकेनिज्म को समझते जाना, डिस्टर्ब नहीं होगी दिमाग में बिल्कुल भी। वेलोसिटी की तरफ राइट हैंड की फिंगर्स को रखो, फील्ड की तरफ पाम कर लो, और थंब जो होगा वो बताएगा किसकी डायरेक्शन, फोर्स की डायरेक्शन। तो velocity is in the right side, right side मैंने राइट हैंड की फिंगर्स को रख लिया। Field is in the inward direction, तो पाम को किधर कर लिया, इनवर्ड, फिस्ट को क्लोज किया, thumb is upward, but but force किधर लगा, अपवर्ड। बट ये चार्ज कैसा है, इलेक्ट्रॉन यानी कि नेगेटिव चार्ज है। तो इलेक्ट्रॉन के केस में बताया था, नेगेटिव के केस में क्या कर दो, जो डायरेक्शन फोर्स किया है उसको कैसा कर दो, पलट दो। अपवर्ड आया तो किधर मान लेंगे, डाउनवर्ड, यानी कि इस इलेक्ट्रॉन पे फोर्स किधर लगा, डाउनवर्ड। तो मैं बोल रहा हूं इस इलेक्ट्रॉन को उठा के बाहर छापा, बोला ये एक इलेक्ट्रॉन है, इस पे एक फोर्स लगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में। एफ बी क्यों लिखा? फेसबुक वाला नहीं है, क्या है? Magnetic force. अब बातों को थोड़ा सा सीरियसली सुनते जाना। ये इलेक्ट्रॉन्स नीचे आना शुरू करेंगे। जब इलेक्ट्रॉन्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में आना शुरू हुए तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स कलेक्ट होते चले गए। जब इलेक्ट्रॉन्स नीचे आ रहे हैं इसका मतलब अपने पीछे क्या छोड़ के आ रहे हैं? पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ क्या कलेक्ट होने लग गया? Positive charge. अभी मैंने क्या बोला है, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन पहुंचा है, एक पॉजिटिव चार्ज पीछे छूट गया है। इस एंड पर पॉजिटिव चार्ज, इस एंड पर नेगेटिव चार्ज। जब भी ऐसा पोलराइजेशन होता है, एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ नेगेटिव, तो एक फील्ड क्रिएट होता है from the positive side to the negative side. ये सब बातें रिकॉल करते जाइएगा, दिमाग में आती रहती हैं, बहुत बार यूज करते हैं हम लोग। तो क्या बोला कि पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ एक छोटा सा नन्ना सा फील्ड क्रिएट हुआ। कौन सा फील्ड? इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हुआ। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हुआ है तो ये भी तो उस इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगाएगा, ये भी तो उस इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगाएगा। इलेक्ट्रॉन पे फोर्स किस तरफ लगाएगा? Opposite to the field. खूब पंच लाइन है ये। कितना लगाएगा? Q into E opposite to the field. तो इसी इलेक्ट्रॉन पर एक फोर्स अब अपवर्ड डायरेक्शन में लगा। कौन सा फोर्स? इलेक्ट्रिक फोर्स या इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, <clears throat> F E. लेकिन ये चा-, ये तो अभी चार्ज बहुत छोटे-छोटे कलेक्ट हुए थे तो फील्ड बहुत छोटा था। धीरे-धीरे चार्ज का एक्यूमुलेशन बढ़ता रहा। ये ब-, अभी मैग्नेटिक फोर्स ज़्यादा था, चार्ज का एक्यूमुलेशन बढ़ता गया, यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज बढ़ता गया। एक टाइम ऐसा है जैसे जैसे चार्ज का एक्यूमुलेशन बढ़ता जाएगा ये फील्ड भी कैसा होते चले जाएगा, बड़ा होते जाएगा। एक टाइम ऐसा आएगा ये फोर्स भी कितना हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा और बराबर हो जाएगा किसके, मैग्नेटिक फोर्स के। जैसे ही ऐसा होगा, जब ऐसा होगा उस टाइम पर ये दोनों फोर्स एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे और इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट रुक जाएगा। कहानी एक बार बहुत क्विकली रिपीट करूंगा थोड़ी देर में। अभी अभी के लिए क्या बोला कि दोनों फोर्स इक्वल हो गए तो चार्जेस का मूवमेंट रुक गया इलेक्ट्रॉन्स का, लेकिन उस ड्यूरेशन तक यहाँ पर कुछ नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर कुछ पॉजिटिव चार्ज आ गया था। उस वजह से इन दोनों पॉइंट्स के बीच में कुछ पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो गया होगा। और वही पोटेंशियल डिफरेंस क्या कहा जाता है, इस रॉड का ईएमएफ। वही पोटेंशियल डिफरेंस इस रॉड का क्या कहा जाता है, ईएमएफ। आप वो बोलेंगे कि इसका ईएमएफ क्यों कहते हैं उसको, पोटेंशियल डिफरेंस को? अरे जब सर्किट में करंट ही नहीं है, अभी इसमें करंट प्रोड्यूस ही नहीं हो रही क्योंकि ओपन सर्किटेड है। ये रॉड कैसी है, ओपन सर्किटेड है, तो इसमें ईएमएफ ही इंड्यूस होगा। उसका जो पोटेंशियल डिफरेंस को ही क्या बोलेंगे, ईएमएफ। अगर इसमें करंट आ जाती, इसको मैं बंद कर दूं ऐसे करके टिक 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 बंद कर दूं, तो उस टर्मिनल ईएमएफ को हम टर्मिनल पोटेंशियल या वोल्टेज बोलने लगेंगे। बात एक ही है, कुछ कंफ्यूज होने वाली चीज़ नहीं है, सुन लिया होगा आपने आई थिंक।
प्रोसेस को बहुत तेज़ी से रिपीट करेंगे। जैसे ही रॉड मोशन शुरू करती है, इसके अंदर जितने भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं वो भी इसी स्पीड से आगे की तरफ मोशन कर रहे हैं। इनकी थर्मल वेलोसिटी को हम नहीं कंसिडर करेंगे क्योंकि थर्मल वेलोसिटी कैसी है, रैंडम। ओवरऑल वो वेलोसिटी कितनी मानी जाती है, जीरो, खूब सीखा है हमने। तो ये इलेक्ट्रॉन्स भी आगे मूव कर रहे थे। इन इलेक्ट्रॉन्स के फील्ड में मोशन की वजह से इन पर एक फोर्स लगा, कितना लगा, Q V cross B. V cross B से हमने देखा direction V cross B upward, लेकिन इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज तो वो डायरेक्शन डाउनवर्ड। बहुत तेजी बोला मैंने, इतनी तेजी से ही सुनने की आदत होनी चाहिए। इलेक्ट्रॉन्स नीचे आने लगे तो अपने पीछे क्या छोड़ के आए, पॉजिटिव। यहाँ पर कुछ नेगेटिव कुछ पॉजिटिव आया, जिस वजह से एक फील्ड क्रिएट हुआ। कौन सा फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड, पॉजिटिव से नेगेटिव की साइड में। उस इलेक्ट्रिक फील्ड ने इस इलेक्ट्रॉन पर या इसके बीच में भरे हुए इलेक्ट्रॉन्स पर अपोजिट डायरेक्शन में फील्ड लगाया। आप पूछें कितना लगाया, क्यू इंटू ई लगाया। और जब वो फोर्स लगा तो अभी इनिशियल स्टेज में ये इलेक्ट्रिक फोर्स छोटा था, चार्ज का एक्यूमुलेशन बढ़ता गया, ये फोर्स भी बड़ा होता गया। एक टाइम पर दोनों फोर्स इक्वल हो गए, उस टाइम पर चार्ज का मूवमेंट रुक गया। <coughs> मूवमेंट रुक गया, लेकिन उस टाइम तक यहाँ पर पहले से कुछ चार्ज डेवलप हो चुके थे। वो डेवलप्ड चार्ज जो थे उस वजह से जो कुछ पोटेंशियल आया होगा, वही पोटेंशियल क्या कहा जाता है इसका, ईएमएफ कहा जाता है। सुना, अब मेरी बात को गौर से सुनना। मैंने बोला पोटेंशियल डिफरेंस, इसको एक और तरीके से करूंगा अभी, एक और तरीके से करूंगा अभी, वो भी सीखना। Potential difference across the ends of the rod, इस रॉड के एंड्स पर कितना पोटेंशियल आया, तो मैंने बोला delta V is equals to कितना फील्ड क्रिएट हुआ था, मैंने बोला ई, सेप लेंथ कितनी है एल, ये बहुत सीखा है, दो एंड्स के बीच में potential difference, field into separation, field is E, separation is L, field is E, separation is L. ये फील्ड की कहानी मैंने खुद से इमेजिन की है। इलेक्ट्रिक फील्ड की इमेजिन का मतलब ये नहीं कि मैं मतलब, अ, एकदम इमेजिनरी चीज़ है, है क्रिएट हुआ है, बट मैंने कंसिडर नहीं किया था, ना ही मुझे बाहर वाले को दिखेगा। बाहर वाले को सिर्फ क्या पता है, बाहर वाले को मैग्नेटिक फील्ड पता है कि एक मैग्नेटिक फील्ड था और उसको ये पता है कि वेलोसिटी थी। ये जो अंदर की कहानी है ये हम जैसे आम दर्शकों को नहीं पता है। ये तो अंदर क्रिएट हुआ और उसने बहुत कुछ कर दिया कबाड़ा, लेकिन हमें नहीं पता। तो हमें तो इस कहानी को, इस ई को हटाना है और इनके टर्म्स में इंट्रोड्यूस करना है। अब इंट्रोड्यूस करने की कहानी हम बहुत अच्छे से सीख चुके हैं एक बार, फिर भी सिखाऊंगा। Let it be equation number first. मैंने बोला था कि इक्विलिब्रियम में ये दोनों फोर्स इक्वल हो जाते हैं, इसी बात का फायदा उठाते हैं। मैंने बोला इन इक्विलिब्रियम इलेक्ट्रिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स दोनों कैसे हैं, इक्वल हैं।
इलेक्ट्रिक फोर्स कितना लग रहा है, आप बोलेंगे Q into E। Magnetic force कितना लग रहा है, आप बोलेंगे Q V cross B। Done है ना। अब जरा V और B के बीच का एंगल देख लो। Velocity is right side, field is inward, angle is 90, angle is 90। तो मैंने बोला Q into E, vector form खत्म कर दी, Q V B और sin 90 is 1। एक और बात, एक और बात बोलना चाहिए मुझे, Q क्या है यहां पर, इलेक्ट्रॉन का charge, which is basically denoted by E, but दोनों तरफ है तो E यहां रखो चाहे यहां रखो, दोनों तरफ कट जाना है, इसलिए मैंने रखा नहीं है, वरना याद रखना चाहिए Q क्या है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, जिस पर फोर्स लग रहे थे उसी के तो चार्ज की बात कर रहे थे। Q से Q खत्म, तो E की वैल्यू यहां से मुझे दिख गई, कितनी आ गई, V into B। ये दोनों चीजें मुझे पता है, दोनों चीजें दूर से दिख भी रही हैं कि वेलोसिटी V है, फील्ड B है। रख दीजिए यहां पर, कहां पर, इक्वेशन 1 में। एक और बात, इसके एंड्स के अक्रॉस जो पोटेंशियल क्रिएट हुआ है वही पोटेंशियल क्या है इसका, ईएमएफ है। तो मैंने लिख दिया कहां पर, कहां पर लिख दिया, आपने ये डायग्राम बना लिया होगा, साइड वाला डायग्राम बना लिया होगा, मैं हटा रहा हूं इसको। क्या बोला, फ्रॉम 1 डेल्टा वी को बोला ईएमएफ ई। क्यों बोला ईएमएफ बता चुका हूं मैं थोड़ी देर पहले। E is equal to field की value V into B, length is, ये सामने लिखी है L। गोल्डन बॉक्स में बंद कर लेना, गोल्डन बॉक्स में बंद कर लेना। ये बन गया है मेरे पास motional emf का formula for a rod moving in uniform magnetic field. Point note करने वाले अब जरूरी बातों पर आते हैं, अब जरूरी बातों पर आते हैं। बोल दें, पहले इतना नोट कर लिया आपने, एक बार एक बार फटाफट से स्क्रीनशॉट लीजिए, नोट करिए। अब मैं ये बोल रहा था कि ध्यान देना इस डेरिवेशन पे। इस डेरिवेशन में दो तीन बातें हैं। पहला कि जो वेलोसिटी है वो फील्ड के परपेंडिकुलर है, जो वेलोसिटी है वो फील्ड के परपेंडिकुलर है और, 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 और खुद की लेंथ के भी परपेंडिकुलर है, खुद की लेंथ के भी परपेंडिकुलर है। दोनों बातें सुनी, दोनों ही बातें मस्ट हैं। अगर वेलोसिटी परपेंडिकुलर नहीं होती इनमें से किसी एक के भी, तो मैं कंपोनेंट करके उसको परपेंडिकुलर बनाता और परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट लेता। बात जिसने ना सुन पाई हो उसको एक बार फिर से बोलूंगा, बहुत जरूरी बात है, बहुत ज्यादा जरूरी बात है।
ये जो वेलोसिटी है ये अभी इस डेरिवेशन में, इस रिजल्ट में परपेंडिकुलर है मैग्नेटिक फील्ड के और परपेंडिकुलर है खुद की लेंथ के। अगर बाई चांस, बाई चांस ये वेलोसिटी यूं ना होती, ऐसे होती, v making an angle theta, कुछ इस तरीके से होती, तो मैं डायरेक्टली ऐसे वी बी एल नहीं लगाता। अब क्या करना होगा आपको, इस वेलोसिटी का वो कंपोनेंट लेंगे जो इस परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होगा, यानी कि रॉड के परपेंडिकुलर, यानी कि आप इसके कंपोनेंट करेंगे, बोलेंगे v cos theta और इधर लिखेंगे v sin theta. तो कौन सा कंपोनेंट हम लेते, v cos theta लेते। सुना आपने, v cos theta लेते उस टाइम पर, तो यहां पर v की जगह क्या रखते, v cos theta. यानी कि हमें याद ये रखना है कि वेलोसिटी, अब इसको ऐसे बार बार आप याद कैसे रखें, उसका एक तरीका है। जब रॉड फील्ड को कट करेगी, जब रॉड फील्ड को कट करेगी तभी ईएमएफ इंड्यूस होगा। अगर कट नहीं करेगी या जिस कंपोनेंट की वजह से फील्ड को कट करेगी वही ईएमएफ इंड्यूस करेगा, दूसरा नहीं करेगा। फॉर एग्जाम्पल, एक बार मैं दिखाने की कोशिश करूंगा, आप देखने की कोशिश करना अगर समझ में आए तो, वरना यही लॉजिक आपका अपने दिमाग में रखना कि परपेंडिकुलर कंपोनेंट लेने हैं। मैंने बोला कि ये फील्ड इनवर्ड था। अब इमेजिन करना कि इनवर्ड बहुत सारे तीर घुसे हुए हैं बोर्ड में, ऐसे करके एक तीर हो गया, मेरे पास तीन तीर हैं अभी फिलहाल, ऐसे करके तीर घुसे हुए हैं। मान लिया एक तीर ऐसे जा रहा है, एक तीर ये रहा और एक ऐसे रहा। ऐसे पूरे बोर्ड में इमेजिन कर लेना कि अंदर की तरफ तीर घुसे हुए हैं। सुन लिया? अब ऐसे ही चारों तरफ, जैसे ऐसे ऐसे, अब मेरे पास इतने ही है, मैं कुछ नहीं कर सकता, जैसे ही बने हैं ना, ऐसे ऐसे तीर बने हैं चारों तरफ। अब मैंने बोला कि अगर रॉड इसको कट करती हुई जाएगी वही ईएमएफ इंड्यूस होगा, और अगर इसको कट नहीं करेगी, किसको, इन तीरों को कट नहीं करेगी, तो ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। अब सुनना, ये रॉड लगी थी मेरे पास, ऐसे करके तीर लगे हैं। अगर ये रॉड का ये v sin theta component है, अगर इस वेलोसिटी को देखें तो ये रॉड कहाँ चली जाएगी, पतली सी रॉड है, थिन रॉड है, पतली सी है ना, तो ये रॉड कहाँ चली जाएगी, ऊपर चली जाएगी। क्या इस फील्ड लाइन को काटा, इस तीर को काटा इसने? नहीं काटा। रॉड कहाँ चलेगी, ऊपर की तरफ ऐसे सरक गई रॉड, ये थी यूं सरक गई, ऐसे जाएगी। V, v sin theta component वजह से किधर जाएगी, ऊपर। और यही मैं बोलता कि v cos theta component की वजह से किधर जाएगी, तो क्या इन फील्ड इसको तीर को काटते जाना पड़ेगा, ये रॉड है, ये रॉड है आपकी बात, सॉरी ये रॉड है, ये फील्ड है, जाएगी तो इस फील्ड, इस रॉड को काटेगी ना, इस फील्ड को काटेगी ना, काटेगी तो हमें एक, ये बहुत ज़रूरी बात है, इसको हल्के मत लेना आप, इसको बिल्कुल हल्के मत लेना। ईएमएफ कब इंड्यूस होगा? जब फील्ड कटेगा। अगर फील्ड नहीं कटा या जिस कंपोनेंट की वजह से फील्ड नहीं कटा वो कंपोनेंट यूज नहीं होगा। ऐसी कहानी जब अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड के साथ क्वेश्चन आते हैं तो बहुत देखने को मिलती है। इतना नोट कर लिया आपने, मैं इसको हटा रहा हूँ। क्वेश्चन भी करवाएंगे इसके। मैंने बोला ये सब हटा दिया अभी, शायद आपने सुनी होगी बात। अगर ये एक सर्किट बन जाए, अच्छा एक और बात चलिए बताता हूं, अगर ये सर्किट बन जाए, मैं यहां पर एक क्या लगा दूं, एक्सटर्नल सर्किट लगा दूं। इस एक्सटर्नल सर्किट में ये आर जो है एक्सटर्नल सर्किट की रेजिस्टेंस है, इसमें कुछ ईएमएफ इंड्यूस हो चुका है, आपको पता है कितना हो चुका है, ये हो चुका है। तो अब इसमें एक करंट चलने लगेगी, क्योंकि पाथ कैसा हो गया है, कंप्लीट हो गया है, तो इसमें अब क्या चलने लगेगी, एक करंट चलने लगेगी। वो करंट कितनी होगी और किस डायरेक्शन में होगी ये तो आप बड़ा आराम से देख के बताते हैं। इस तरफ पॉजिटिव चार्ज है, इधर नेगेटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, यानी कि ये एक पॉजिटिव एंड बन गया है, ये बन गया है नेगेटिव एंड। तो इस रॉड को मैं रिप्लेस कर सकता हूं, इस रॉड को मैं रिप्लेस कर सकता हूं विद बैटरी, एक ईएमएफ वाली एक बैटरी के साथ रिप्लेस कर सकता हूं। बहुत ध्यान सुनना मेरी बात। तो मैं इस रॉड को रिप्लेस कर सकता हूं विद बैटरी, और इसका इक्विवेलेंट सर्किट कैसे बन जाएगा देखिएगा। इस रॉड को रिप्लेस कर दिया विद ए बैटरी, जिसका ईएमएफ कितना है, ई जो सामने लिखा है वीबीएल, और ये रहा एक्सटर्नल सर्किट आर, जिसमें ये वाला एंड पॉजिटिव हुआ क्योंकि यहां पर पॉजिटिव चार्ज कलेक्ट हुआ था, ये नेगेटिव हुआ क्योंकि यहां पर नेगेटिव चार्ज कलेक्ट हुआ था। एक और बात मैं बोल सकता हूं, ये रॉड कंडक्टर की थी, हो सकता है इस रॉड की भी खुद की कुछ रेजिस्टेंस हो, हर कंडक्टर की कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होती है, जीरो रेजिस्टेंस तो होती नहीं किसी की, तो इसकी भी खुद की कुछ रेजिस्टेंस होगी। मान लिया इसकी खुद की रेजिस्टेंस कितनी है, स्मॉल are है, तो अगर इसकी खुद की रेजिस्टेंस स्मॉल are है और ये बैटरी की तरह बिहेव कर रहा है, तो ये स्मॉल are इसकी क्या कहलाएगी, इंटरनल रेजिस्टेंस। क्या कहलाएगी, इंटरनल रेजिस्टेंस। तो मैंने बोला इसकी इंटरनल रेजिस्टेंस कितनी है, स्मॉल are.
इस रॉड को एक सेल से रिप्रेजेंट किया जिसका ईएमएफ ई यानी कि वीबीएल और रेजिस्टेंस कितनी, स्मॉल आर, कौन सी इंटरनल रेजिस्टेंस कहलाई वो उस सेल की। तो अब इसमें करंट कितनी होगी, आपने बोला पॉजिटिव से करंट निकलेगी, कितनी निकलेगी, थर्ड ओम्स लॉ से जानते हैं, I equals to E upon total resistance R plus R. E की वैल्यू आपको पता है, तो I is equals to V B L upon R plus R. ये कोई बड़ी बात नहीं थी, बच्चों का खेल था। हमने करंट भी निकाल ली सर्किट में कितनी आएगी, अगर इसके साथ सर्किट लगाओ तो कितनी, ऐसे बहुत खतरनाक क्वेश्चन बनेंगे। इस चैप्टर से क्वेश्चन निश्चित आना है, मान के चलिए आएगा ही आएगा। हटा रहा हूं रॉड का इक्विवेलेंट सर्किट, हटा दे रहा हूं। मैंने बहुत बातें बोली हैं, बहुत ज़्यादा। ईएमएफ तब इंड्यूस होगा रॉड में जब वो फील्ड को काटेगी। ये लाइन तो लिख लेना हिंदी में। अगर वेलोसिटी का कोई कंपोनेंट फील्ड को नहीं काट रहा है तो ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगा। Mind my words, mind my words. आगे बढ़ते हैं, एक छोटा सा डेरिवेशन और करेंगे, उससे सारी बातें और क्लियर करेंगे, फिर कुछ क्वेश्चंस करेंगे, वो कल के लेक्चर में करेंगे। आज का लेक्चर ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, बहुत दिन बाद हम लोग पढ़ रहे हैं। क्या बोला, अब हेडिंग यही है, motional EMF of a rod rotating in uniform magnetic field. अब की बार किस्सा बदल गया है। ओ हो हो हो, मैं इसको एक और तरीके से करवाने वाला था पिछले वाले को, दिमाग से निकल गई, करवा दें अभी। एक और तरीका है इसको करने का, वो तरीका भी एक बार हमें सीखना चाहिए। सिखा दूं, सीख लेना एक बार, जरूरी है थोड़ा सा। आई होप भी चल रहा है, एक बार सीखेंगे। ये वही है, फील्ड है बी, बहुत बेसिक सा तरीका है। ये रॉड है वही वाली अपनी, जिसकी लेंथ कितनी है, एल है, और किस स्पीड से चल रही थी, वी स्पीड से चल रही थी। हमने ईएमएफ का फैराडे लॉ से सीखा था। फैराडे ने एक लॉ दिया था कि इंड्यूस्ड ईएमएफ इज माइनस का d phi over d t. ये माइनस साइन तो सिर्फ पोलैरिटी के लिए लगाया था, तो आगे अगर मैं पोलैरिटी ना निकालना चाहूं, अगर मैं पोलैरिटी ना निकालना चाहूं तो माइनस मेरे लिए यूजलेस है। मैं सिर्फ क्या निकालता हूं, d phi over d t, या फिर मैं d, d phi over d t क्या था, छोटे से टाइम के चेंज के लिए, चेंज इन फ्लक्स या rate of change of flux छोटे से टाइम के लिए। अगर मैं ज़्यादा टाइम ले लूँ तो क्या बन सकता है ये, E equals to delta phi upon delta T. ये डी और डेल्टा का चक्कर समझ में आता है।
बहुत छोटा टाइम है तो d phi over d t, छोटे से टाइम में चेंज निकाल रहा हूँ, रेट निकाल रहा हूँ। अगर मैं एवरेज निकाल रहा हूँ तो उसको क्या बोलते हैं, delta phi upon delta T. तो ईएमएफ निकालने का तरीका मुझे पता है, delta phi upon delta T. Phi क्या है, change in flux, change in flux. बहुत गौर से देखना मेरी बात। मैंने बोला कि अभी ये टाइम टी जीरो हो रखा है, कितना हो रखा है, टी जीरो, जब इसने we speed से चलना शुरू किया है। कुछ देर बाद कितने टाइम पर, टी टाइम पर, कितने टाइम पर, टी टाइम पर ये रॉड यहां से चलती हुई यहां कहीं आ जाएगी, ये रॉड यहां से चलती हुई यहां कहीं आ जाएगी। आप बोलेंगे हाँ आ जाएगी सर, थोड़ा सा तिरछी बन जाए तो कुछ कहना मत। ये रॉड यहां से चलकर यहां आ गई, कितने टाइम में, जीरो से लेकर टी टाइम में। तो कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी इसने, क्या ये डिस्टेंस आप बोल सकते हैं दूरी बराबर चाल गुणा समय, दूरी बराबर चाल गुणा समय, distance equals to speed into time. तो कितनी डिस्टेंस कवर की है, स्पीड है we, time कितना है टी, तो कितनी डिस्टेंस कवर की है we into T. हाँ या ना, सुनिए आपने बात। तो इस रॉड ने यहां से चल के यहां आ गई, तो इतनी देर में कितना एरिया स्वेप्ट कर लिया इसने, कितना एरिया स्वीप कर लिया, कितना एरिया कवर कर दिया इसने। कुछ समझ में आई क्या बोला मैंने? ये रॉड ऐसे रखी थी, ऐसे चली, तो यहां से यहां तक आई। तो आप इस एरिया को देखें एक बार, ये जो एरिया बन रहा है, कुछ एरिया इसने कवर किया होगा, कुछ एरिया स्वेप्ट किया है, तो कितना एरिया इसने स्वीप कर लिया, कितना एरिया कवर कर दिया। आप बोलेंगे ये तो एरिया मैं निकाल सकता हूं, area of the rectangle, length into width, length is L, width is V into T, तो एरिया कितना हुआ एल वी टी, हाँ या ना। अगर एरिया स्वेप्ट निकाल लिया आपने, तो अब मैं आपसे ये बोल रहा था कि फ्लक्स क्या होता है, बी इंटू ए। फ्लक्स क्या होता है, B into A. Change in flux, final flux minus initial flux. Final flux इसने यहां से यहां तक आते हुए काफी सारा एरिया कवर किया, और पहले तो यहां चुपचाप खड़ी थी, चुपचाप खड़ी थी तो एरिया स्वैप किया ही नहीं था, तो इनिशियल फ्लक्स कितना था, जीरो था। तो मैं बोलूंगा कितना एरिया स्वैप कर लिया, आप बोलेंगे बी फ्लक्स लिख रहा हूं, अच्छा एरिया किधर लिख दूं, कितना एरिया स्वीप किया, आप बोलेंगे लेंथ इंटू विड्थ, हाँ या ना। अब फ्लक्स की बात कर रहा हूं, final flux minus initial flux. Final flux कितना है, आप बोलेंगे बी तो फील्ड है, बी तो क्या है, फील्ड है, एरिया कितना है L V T, minus initial वाला कितना है जीरो, पहले तो यहाँ चुपचाप खड़ी थी रॉड, कितना एरिया स्वीप किया था, कुछ नहीं किया था, तो एरिया कवर्ड ही नहीं था, तो माइनस जीरो वो हटा देते हैं। अपॉन कितनी देर में, upon delta T, delta T is the time period, कितनी देर में, आप बोलेंगे टी टाइम में, तो टी टाइम में टी से टी निबट गया, E is equals to B L V. अरे क्या वही बात होगी जो अभी सिखाई थी, वही बात होगी कि नहीं?
कुछ समझ लगी बात? ये वाला मेथड भी आना चाहिए, ये वाला मेथड भी आना, कुछ क्वेश्चंस में हम इसका भी यूज़ करेंगे, इसका कुछ क्वेश्चन में, बहुत सारे क्वेश्चंस में यूज़ करेंगे, तो ये भी आना चाहिए। पहले जो सिखाया था वो बेसिक अंदर की घुसी हुई बात थी, उसमें क्या मैकेनिज्म हो रही है, क्यों ईएमएफ आता है। कोई पूछ रहा था मुझसे कि ईएमएफ क्यों आया सर, क्यों आया, क्या ऐसे आया ईएमएफ, ये भी मैंने बता दिया, इस इस बहाने उसको बता दिया। चलिए डन करें। अब बात आती है कि इस मोशन, लिख लिया ना आपने, इस motional emf की, की वजह से जो करंट आएगी उस करंट की डायरेक्शन कैसे निकालेंगे। इस motional emf की वजह से जो करंट आएगी उस करंट की डायरेक्शन कैसे निकालेंगे। लेक्चर लंबा होने की शुरुआत हो चुकी है, अब एक और मेथड बता दिया इसलिए अब एक और डेरिवेशन करेंगे फिर ख़त्म करेंगे, टॉपिक आज ख़त्म, कल न्यूमेरिकल्स। Motional EMF के डायरेक्शन, motional EMF की जो करंट आएगी उसकी डायरेक्शन निकालने का तरीका, एक तरीका तो सिंपल है, सिंपल है। वो कैसे पता चला कि ये रॉड इधर चल रही थी तो इधर पॉजिटिव आ रहा था, इधर नेगेटिव आ रहा था, अगर सर्किट बनाएंगे तो करंट ऐसे चलेगी। लेकिन अगर जिसको ये करंट, ये लॉजिक पसंद ना आता हो उसके लिए बोल रहा हूँ, राइट हैंड थंब रूल। मैं पैसे कभी ये रूल पढ़ाता नहीं हूँ, लेकिन आज पढ़ा रहा हूँ फ्लेमिंग, क्योंकि ये ज़्यादा आसान है हम लोगों के लॉजिक से, जो पाम रूल है उससे ज़्यादा आसान है राइट हैंड रूल। सुनना सबको आता है वैसे थोड़ा बहुत तो। अपने राइट हैंड की थंब, फर्स्ट फिंगर और मिडिल फिंगर को एक परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रख लो, एक दूसरे के, एक दूसरे के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रख लिया। अब थंब को रखने की कोशिश करो in the direction of motion, conductor जिधर मोशन कर रहा है उस तरफ थंब को रखो, फर्स्ट फिंगर को रखो in the direction of field, then the middle finger will indicate the direction of current, induced current की डायरेक्शन बताएगी। सुनना दोबारा से, क्या क्या बोला, थंब किधर है, मोशन की तरफ, जिधर कंडक्टर मोशन कर रहा है। फर्स्ट फिंगर किस तरफ है, फील्ड की तरफ। देन मिडिल फिंगर क्या बताएगी, डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट, कि करंट किस तरफ इंड्यूस होगी। अगर मैं इसी कर-, सर्किट की बात करूं जो अभी हमने थोड़ी देर पहले बनाया था, ये वाला सर्किट, तो अगर एक तरीका तो ये है कि मैं यहाँ पर इसको इक्विवेलेंट ईएमएफ बना लूँ इसका। अगर इतना सब फोकट नहीं करना चाहते हैं, आपको सिर्फ पता है कंडक्टर इधर मोशन कर रहा है और आपको बताना है इस सर्किट में करंट कैसे घूमेगी, तो आपको कुछ नहीं करना है, केवल क्या करना है, अपने राइट हैंड की फर्स्ट तीन कहानियां लेनी है, इन तीनों को परपेंडिकुलर रखना है। अब क्या कर देना है, फील्ड को रख देना है in the direction of field, sorry field को क्या कैसे रख देंगे, फर्स्ट फिंगर को रख देना है in the direction of field, thumb को रख देना है in the direction of motion, रख दिया। फिंगर किधर आ गई, मिडिल फिंगर अपवर्ड डायरेक्शन में, तो करंट इसमें कैसे चलेगी, अपवर्ड चलेगी, और अपवर्ड चलेगी तो घूम के कैसी चलेगी, क्लॉकवाइज चलेगी। सीखा। इन तीन कहानियों की, इन तीन फिंगर्स की कहानी है, motion, field, direction of current, motion field current, motion field current, motion field current, motion field current. सुना, डन है, हटा रहा हूं। आजमा लें एक बार आपको, अगर ये कंडक्टर इधर चल रहा होता तो, अगर ये कंडक्टर चल रहा होता तो आपने राइट हैंड की फर्स्ट फिंगर को रखना है फील्ड की तरफ, थंब रखना है किस तरफ, मोशन की तरफ, थंब रख दिया मोशन की तरफ, देख लेना फर्स्ट फिंगर किधर आ गई, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में यानी कि करंट कैसी चलने लगती, एंटी क्लॉकवाइज चलने लगती। हाँ कि ना, सीखे? अगर सीख गए हैं तो हटा रहा हूँ, अपने टॉपिक पे आते हैं वापस से। ये जो कराने जा रहा हूँ, सामने हेडिंग पड़ी है, ये बहुत बार पेपर में आया है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत बार आया है। कुल मिला के ऐसा कहने का मेरा मतलब है कि motional EMF ही बहुत बार आया है। देखना एक बार, क्वेश्चन ये कह रहा है कि of a rod rotating in uniform magnetic field, एक रॉड है जो रोटेट कर रही है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में, अब कितना motional EMF इंड्यूस होगा। देखना जरा, मैंने बोला ये एक रॉड है जिसकी लेंथ कितनी है, एल है, ऐसे रखी है रॉड, ये ये रही रॉड, ठीक है, दिख रहा है। अब ये रॉड रोटेट कर रही है ऐसे, अपनी जगह पर एक पॉइंट फिक्स है और ऐसे करके रोटेट कर रही है, यूं करके पूरा चक्कर में ऐसे मार रही है, यूं चली थी, ये ऐसी थी, ऐसे करके घूम रही है, रोटेट कर रही है। किस वेलोसिटी से रोटेट कर रही है, मुझसे बोला गया ओमेगा वेलोसिटी से रोटेट कर रही है। इसकी एंगुलर वेलोसिटी कितनी है, ओमेगा है। डन। अब बोला यह गया है कि जो फील्ड यहां पर मौजूद है वो किस तरफ है, बी है, और मान लिया कि किस तरफ है, इनवर्ड डायरेक्शन में, ऐसा मान लिया हमने थोड़ी देर के लिए, कहीं भी हो सकता था, ले लिया फील्ड बी है, इनवर्ड है। अब कह रहे हैं इसमें ईएमएफ बताओ, चक्कर है इसमें बहुत बड़ा। आप पूछेंगे क्या चक्कर है, हमने ईएमएफ का रॉड का फॉर्मूला पढ़ा, E is equals to B L V।
बी एल वी, ये मैंने फॉर्मूला पढ़ा। अब यहां पर देखना वी तो क्या थी, इसकी लीनियर वेलोसिटी थी, ऐसी वाली, ये वाली। चक्कर सुना क्या है, ये वी वेलोसिटी क्या थी, लीनियर वेलोसिटी थी। हमें गिवन क्या है, रोटेशनल यानी कि एंगुलर वेलोसिटी गिवन है ओमेगा। तो हम यहां पर ये झोल झाल नहीं कर सकते कि वेलोसिटी जगह सीधा ओमेगा रख दो, खत्म कर दो कहानी, ऐसा नहीं होता। कुछ करना पड़ेगा इसके लिए, उपाय है हमारे पास। पहले तो मैंने बोला ये रॉड घूम कैसे रही है, गोला गोला चक्कर बना रही होगी, मे बी अच्छा बन जाए, मे बी ना बने। क्या हो गया अबे, क्यों गुस्सा हो रहा है? बन गया है। ये रॉड ऐसे ऐसे घूम रही है। लोचा क्या है, आप सब जानते हैं, सर्कुलर मोशन पढ़ा है कि लीनियर वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी के बीच रिलेशन होता है, कितना होता है, आप बोलेंगे v equals to r into omega. Linear velocity v और एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा के बीच relation v equals to r omega. Done है। अब मैंने बोला कि अगर रॉड का ये वाला एंड देखूं और रॉड का ये वाला एंड देखूं, मतलब यहां पर देखें और यहां पर देखें, कौन सा एंड तेजी से घूम रहा है। वैसे तो आप कॉमन सेंस से बता सकते हैं, अगर ये रॉड ऐसे करके रखी है, मैंने यूं करके घुमा दिया, ये वाला एंड जो था वो यहां से यहीं पहुंच पाया, जी वाला एंड यहां से यहां आ गया, तो दूर से दिख रहा है कि ये दूर वाला एंड तेजी से घूमता है और वो यहां पे भी दिख रहा है v equals to r omega. जितनी ज्यादा डिस्टेंस होगी उसकी, उतनी ही ज्यादा उसकी लीनियर वेलोसिटी होगी। यानी कि हर एलिमेंट की यहां पर अगर मैं टुकड़े टुकड़े कर दूं इस रॉड के, छोटे छोटे टुकड़े टुकड़े कर दूं, तो हर दूर वाले टुकड़े की वेलोसिटी ज़्यादा है, पास वाले की वेलोसिटी कम है। और जब वेरिएबल किस्से होते हैं, जब वेरिएबल कहानियां होती हैं, उस टाइम पर हम किसका यूज़ करते हैं, इंटीग्रेशन का। डन है कहानी। बहुत छोटा सा किस्सा है, मैं इसको भी आपको दूसरे तरीके से बताऊंगा करके, लेकिन पहले बेसिक मेथड है ना। तो मैंने क्या बोला, इस रॉड पर एक छोटा सा टुकड़ा ले लिया, इस रॉड का छोटा सा पीस ले लिया, छोटा सा एलिमेंट ले लिया इस रॉड पर, जिस एलिमेंट की सेंटर से डिस्टेंस कितनी है आर, और उसकी खुद की लेंथ कितनी है डी आर। बात सुनी है। अब मैंने बोला कि ये टुकड़ा जब ये रॉड घूम रही है तो इसकी लीनियर वेलोसिटी खुद की कितनी है, वी है। तो अब मैं बोलूंगा इस टुकड़े की वजह से जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो निकाल लूंगा और पूरी रॉड के लिए उसको क्या कर दूंगा, इंटीग्रेट कर दूंगा। लाइन बहुत सिंपल है, क्लियर सुनी। इस टुकड़े के लिए मैं क्या करूंगा, ईएमएफ निकालूंगा, पूरी रॉड के लिए उसको इंटीग्रेट करूंगा। तो देखना अब ईएमएफ निकालने का तरीका क्या है, बी एल वी। अब इस टुकड़े की वेलोसिटी अगर मैं वी मानूं तो वी की वैल्यू होगी कितनी, आर ओमेगा। कितनी डिस्टेंस है, आर है। एंगुलर वेलोसिटी कितनी है, ओमेगा है। तो मैं बोलूंगा linear velocity of small element कितनी मानी, v मानी, कितनी होगी, r इंटू ओमेगा। उसकी डिस्टेंस सेंटर से कितनी है, r है, और एंगुलर वेलोसिटी कितनी है, ओमेगा है, तो लीनियर वेलोसिटी कितनी, v equals to R omega. तो ईएमएफ कितना इंड्यूस होगा, देन ईएमएफ इंड्यूस्ड, कौन सा वाला EMF, motional EMF in the small element. Small element में कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा, आप बोलेंगे छोटा सा एलिमेंट है तो छोटा सा EMF DE is equals to क्या है फॉर्मूला, बी उस एलिमेंट की, अब फॉर्मूला क्या है, बी एल वी, यहां से देखना, बी था फील्ड, एल है उस एलिमेंट की लेंथ, उस टुकड़े की लेंथ, उस रॉड की लेंथ कितनी है, रॉड की लेंथ डी आर है, तो मैंने रख दी डी आर। फिर कहते हैं वेलोसिटी, अब वेलोसिटी कितनी है, आपने बोला आर ओमेगा, आर ओमेगा. ये किसके लिए निकला, एक छोटे से टुकड़े के लिए निकला, छोटे से एलिमेंट के लिए निकला। मुझे पूरी रॉड के लिए निकालना है तो उसको कर देना है इंटीग्रेट। तो for full rod, for complete rod, complete rod के लिए बोलेंगे तो ई, ये क्या लिखा है, ईएमएफ वाला E is equals to integration इस पूरे का बी, अरे डी आर आर ओमेगा। इस पूरी कहानी में कुछ कांस्टेंट है। अच्छा, इंटीग्रेशन की बात कर रहे हैं तो पहले तो कांस्टेंट बाहर खींच लेंगे। एक तो बी यूनिफॉर्म फील्ड है, ओमेगा इसकी एंगुलर वेलोसिटी है which is also given constant, तो मैंने दोनों को इंटीग्रेशन के बाहर खींचा, क्या बना बी ओमेगा, इंटीग्रेशन बच गया एक तो आर, किसके रिस्पेक्ट में, डी आर। अब डी आर के रिस्पेक्ट में बन रहा है, ये रहा छोटा सा एलिमेंट डी आर। अब मुझे पूरी रॉड के लिए निकालना है तो क्या तरीका बताया है, बहुत पहले से कहा है 11th में, दोनों टुकड़ों को खींच दो, पूरी रॉड कवर हो जाए। एक टुकड़ा इधर पहुंच गया सेंटर पे, एक टुकड़ा पहुंच गया इधर, ये वाला पहुंच गया सेंटर पे, यानी कि जीरो, कहां तक मैक्सिमम, एल तक। तो लिमिट क्या बन गई, क्या बन गई, जीरो से एल तक। क्यों बन गई, अगर जीरो से लेकर एल तक चलेंगे तो पूरी रॉड कवर हो जाएगी। फैला दो, खींच दो उसकी दोनों टांगें एलिमेंट की, हमने बहुत सिखाया है, एलिमेंट की दोनों टांगें खींच दो, बन जाता है पूरा रॉड कवर। जो किस्सा यहां से हटाने वाला था वो मैं हटा रहा हूं, आप शायद लिखते चुक जा रहे होंगे साथ साथ। इंटीग्रेशन सबको आता है, आर का integration R square by two, तो क्या बन गया, E is equals to B omega R square by two बाहर लिख दिया, limit is zero to L, upper limit minus lower limit. I think मुझे ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, तो it will become half B omega L square. इसको एज ए फॉर्मूला याद रखेंगे हम। क्वेश्चन आएगा तो डेरिवेशन की फॉर्म में कर देंगे, अगर कोई बड़े क्वेश्चन में न्यूमेरिकल वैल्यू के साथ आया तो डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करेंगे। Half B omega L square, half B omega L square, थोड़ा जाना पहचाना चर्चित सा लगता है। Half B omega L square, this is the EMF induced across the ends of the rod. सुन ली कहानी है, हाँ कि ना? चलिए एक और मेथड से बता दें इसको या छोड़ें, ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे आप। वैसे बुक्स में ये दूसरे मेथड से दिया गया है, जो एरिया वाला मेथड है। मैं आपको होमवर्क में दे देता हूँ कि इस किस्से को एरिया वाले मेथड से, जो अभी मैंने करवाया था सेकेंड मेथड, एरिया वाले मेथड से करके देखें एक बार। कैसे करके देखें? एरिया वाले मेथड से। ठीक है, आज के लिए इतना ही छोड़ रहा हूँ। इस टॉपिक पे बेस्ड और पिछले टॉपिक्स पे बेस्ड कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे। तब तक के लिए एक होमवर्क लिख के जाओ लेंज लॉ का, हटा रहा हूँ इसको। एक होमवर्क लिख के जाइए लेंज लॉ का, देखिएगा क्वेश्चन क्या है। हम्म। अच्छा नहीं बना है, मुझे भी दिख रहा है। ये जो बार मैग्नेट है ये इस तरफ चल रही है लेफ्ट साइड में, ठीक है। आपको क्या करनी है, इन दोनों लूप में, this is loop one, this is loop two, इन दोनों लूप्स में इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन बतानी है। पहला काम, इन दोनों लूप्स में इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन बतानी है, ठीक है। ये आप होमवर्क में करके लाएंगे। चलिए, till then all the best. उम्मीद है आप करेंगे, थोड़ा बहुत पढ़ेंगे। सिक्स चैप्टर ख़त्म कर लेंगे हम बहुत जल्दी से, फिर सेवन्थ पे लगते हैं, एट्थ पे लगते हैं। फर्स्ट बुक को जल्दी निपटाना है मुझे, आने वाले पंद्रह दिनों में मुझे निपटानी है ये बुक। बहुत ध्यान से पढ़िए।